इस बच्चे की छोटी उम्र में इसका मुँह प्रेस से बंद किया गया क्योंकि इसकी वजह इसका पिता एक डेंटिस्ट था और कभी भी कैंडी खाने नहीं दी।
था।
फिर एक दिन बच्चा छुपके से कैंडी खाना चाहता था लेकिन पिता ने उसे छीन के आग में डाल लेकिन एक कैंडी रह गई थी तो बच्चे ने वो उठाकर खा ली और इसका पहली बार वो कुछ मीठा खाना इसे बहुत ही स्वादिष्ट लगा।
फिर लेकिन लेकिन
फिर वो अब मीठे को कहाँ छोड़ने वाला उसके बाद हर एक अलग chocolate का स्वादिष्ट चखने लगा।
फिर
फिर ये chocolate का पूरी तरह दीवाना बन चुका फिर इसका ये सपना बन गया कि वो दुनिया की सबसे बड़ी chocolate फैक्ट्री बनाए।
लगा। था।
जब ये पिता ने सुना कि इसने chocolate खाई है तो घर से निकाल उसके बाद बच्चा कहीं मुल्कों में अलग अलग चॉकलेट्स की जाँच करने लगा।
जगह दिया।
फिर कुछ समय गुजरने के बाद उसने अपने सपनों की एक बड़ी chocolate फैक्ट्री बना दी और chocolate का व्यापार बहुत ही अच्छा चल रहा था।
फिर
फिर एक दिन इसके दिमाग में एक विचार आया कि वो chocolate से एक Mahal khada करे।
फिर
फिर महल का काम शुरू हुआ और ईंटें chocolate की और कंक्रीट वगैरह chocolate के मतलब कि हर चीज़ chocolate की इस्तेमाल करके वो chocolate se Mahal khada कर ही देता फिर इसे बताया गया कि वो chocolate महल में ज़्यादा समय तक रह नहीं सकता लेकिन ये किसी की बात मानने को तैयार नहीं क्योंकि वो हमेशा chocolate महल में रहना चाहता था।
करेगा। और थे। एक फिर था।
और वो महल में बहुत ही खुश फिर अचानक इसके माथे पर chocolate और ज़्यादा समय तक chocolate महल धूप में होने से वो पूरा का पूरा पिघलने लगा।
था। था। गिरा।
फिर महल मालिक अपनी पत्नी को लेकर तेज़ी से बाहर भाग निकला।
कर